मोधी सरकार की विफलताओं की अगर एक सूची बनाई जाए बड़ी लंबी सूची होगी वो तो आप भी मानते हैं तो उसमें मुझे लगता है कश्मीर काफी उपपर स्थान पाएगा आपने कोई कसर नहीं छोड़ी एक ऐसा वातावरण पूरे देश में बनाया एक ऐसा नारेटिव बनाया कि कश्मीर जिसको पूरा विश्व एक टेरिटोरियल इश्व मानता था एक पहचान का मुद्दा मानता था आज उसको आपने एक सांप्रदाइक रंग दे दिया अभी इसी हफ़ते एक वरिश्व पत्रकार की हत्या हुए राइफल मैन को अगवा कर दिया फिर उसको मार दिया गया 27 दिनों में 57 बड़े हमले हुए और ये 1990 के दर्शक के बाद कश्मीर की इस्तिति शायद उससे भी बत्तर हो रही है जब UPA सरकार थी कश्मीर में जब चुनाव होते थे 71 प्रतिशत पोलिंग होती थी आज हिंदुस्तान आजाद हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि एक ऐसा लोगसभा शेत्र है जिसमें बाइपोल नहीं हो पा रहे हैं आनंतनाग उसका नाम है साथ प्रतिशत पोलिंग हुई इनके दौरान जो एक बाइपोल हुआ उसमें ये स्थिती कश्मीर की इन लोगों ने बना दिया कठ्वा का हाथ सहुआ उसको भी सामप्रदाइक रंग दिया एक आठ साल की बच्ची के साथ इस तरह की हैवानियat हो और उसको भी आप सामप्रदाइक रंग दें आपके अपने मंत्री दें जो PDP के साथ Alliance में सरकार चल रही है महतुपूर्ण भारती जनता पाटी के मंत्री उसको सांप्रदाइक रंग देते जा तो आप कश्मीर को सांप्रदाइक बना रहे हैं आप कश्मीर को अपनी सांप्रदाइक कश्मीर को आप कौन सी नीती की विफलता मानते हैं आंतरिक नीती की विफलता तो है ही आपकी विदेश नीती की विफलता इसमें सपश्व दिखती है UN ने एक रिपोर्ट बनाई फिर से दोराता हूँ आजाद हिंदुस्तान के इतिहास में शाय दिये कभी इस तरह की रिपोर्ट कश्मीर पर नहीं बनी थे एक तरफ़ा रिपोर्ट ये बाहर क्यों आने दी है बनने क्यों दी आप इतना विदेश यातराएं करते हैं आप अपनी मसल फ्लेक्स करते रहते हैं जिसको आप अपनी informal यात्राएं जो आप करते हैं उसमें जो आप तथा कथित आपने गुडविल बनाई जो आप बार-बार इसका बखान भरते रहते हैं कि विदेशों में आपने भारत का नाम रोशन किया उसका लाब क्या निकला उसका सार क्या निकला अगर UN इस तरह की माफ कीजेगा घटिया रिपोर्ट ला सकता है तो कहां है आपकी विदेश नीथे क्या मिला हिंदुस्तान को आपके तमाम विदेशी दौरों से टैक्सपेर को क्या मिला जिसके पैसे से आप विदेश जाते हैं जिसके पैसे से आप हर ग्यारवे दिन पिछले चार साल में विदेश में थे क्या लाब मिला क्या हिंदुस्तान को आज आपकी वज़े से सर नीचा करके नहीं देखना पड़ रहा है आपने इस रिपोर्ट को आने दिया ये एक अपराद है कश्मीर में हम बहुत चिंतित हैं आपने राश्ट्रेस तर पे कोई सरदलिय बैठक बुलाई हो तो आप बताएं अमरनात यात्रा आ रही है हम सरकार से मांग करते हैं कि आप अमरनात यात्रियों की सुरक्षा के बारे में बताएं देश को आप कितने संकल्प क्या आपका कृत संकल्प हैं आप उसकी उनको सुरक्षा देने में आप सक्षम हैं उनको सुरक्षा देने में आपकी नीती क्या है पिछले चार साल से हम प्रतीक्षा कर रहे हैं कि एक सरदली बैठक आप बुलाएं ये महतुपूर्ण मुद्दे हैं ये राष्ट्र से जुड़ेवे गंभीर मुद्दे हैं इनको आप हलके में मत लीजिए इन पर रादनिती मत कीजिए इन पर सबको साथ जोड़ कर चलिए आपका एजेंडा फॉर एक्षन की एक जुबान है आपके लोगों की कुछ और जुबान है पीडीपी एक और अलग जुबान में बोलता है आपकी विदेश नीती में भी यही है अलग-अलग जुबान में अलग-अलग लोग बोलते हैं होता कुछ है कहा कुछ और जाता है किया कुछ और जाता है, नतीजा कुछ और निकलता है। सुश्मा जी एक तरफ कहती है, talks and terror cannot go together। दूसरी तरफ आप, मोदी जी, विदेशों में summit में जाते हैं और पाकिस्तान की प्रधान मंतरी से मिलते हैं। क्या बात होती है आपकी वहाँ। एने से बैंककॉक में जाकर अपने counterpart से मिलते हैं, क्या बातचीत होती है। जो भी आप करते हैं उसका नतीजा क्यों नहीं निकल रहा। देश तो यह जानना चाहता है नतीजा क्यों नहीं निकल रहा। हम आपकी हर बात मानने को तयार हैं, आपकी हर विदेश यात्रा सफल मान लेते हैं। यह यूएन की रिपोर्ट क्यों आई। 27 दिनों में 57 हमले क्यों हुए। कहां गए वो मोदी जी जो एक सर के बदले 10 सर लाना चाहते थे। कहां गई वो सुश्मा स्वराज जिनका खून खूलता था उस वक्त एक भी हादसा हो जाता था। सत्ता में आने के बाद खून थंडा क्यों हो जाता है आपका। कश्मीर इस सरकार की मैं दोहरा आ रहा हूं शायद सबसे बड़ी विफलता में एक मानी जाएगी। उनकी बाकी विफलताओं के बारे में हम बार-बार इस मन्च से आपको बताते रहते हैं अवगत कराते रहते हैं। लेकिन कश्मीर बहुत गंभीर समस्या है उसमें राजनिती हम नहीं करना चाहते हैं न हम चाहते हैं कि सरकार उसमें राजनिती करें न हम चाहते हैं भारती जनता पार्टी पीडिपी कोई भी उसमें राजनिती करें हम बार-बार आपको बोलते हैं, याद दिलाते हैं, बुलाईए सरदलिये बैठक, चर्चा कीजिए, रास्ता निकालिए, अमर्नात यात्रियों की सुरक्षा के बारे में हम चिंतित हैं, पूरा देश चिंतित हैं, उसके बारे में आप क्या कदम उठा रहे हैं वो बताईए, क्योंकि आपने जो पिछले एक महीने में कदम उठाएं, उसका नतीजा ठीक नहीं निकला हैं, अब इसके बारे में कोई प्रश्न हो, तो पहले इस विशेय पे मैं प्रश्न लूँगा, उसके बाद कोई और प्रश्न हैं